तो दोस्तों आज है फर्स्ट मई 2024, बात करेंगे इस वीडियो पे share market से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट आपके साथ मैं शेयर करूंगा, साथ में एफएसडीएस का डेटा, ग्लोबल मार्केट का हालचाल और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कल मार्केट प्रेडिक्शन। तो रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना और खास करके इस वीडियो की आखिरी जो तीन मिनट जिसमें हम मार्केट को एनालाइज करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि नेक्स्ट डे बाजार किस तरह मूव करेगा, उसको तो कतई मिस मत करना। ओके, तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया कि कल बाजार किस तरफ हो सकता है। तो दोस्तों इस टॉपिक को कवर किया जेएम फाइनेंशियल की तरफ से एक एनालिस्ट ने। इनके अकॉर्डिंग लास्ट डे यानी मंगलवार के दिन बाजार जिस लेवल पे क्लोजिंग दिया, यानी निफ्टी फिफ्टी जिस लेवल पे क्लोजिंग दिया, वहां से काइंड ऑफ वॉलेटाइल थोड़ा सा कमजोरी भी हो सकता है, बिकॉज निफ्टी फिफ्टी हमने आखिरी एक घंटे पे देखा था थोड़ा सा नीचे करेक्ट हुआ था। अब इमीडिएट जो सपोर्ट लेवल है 22,500 इनके अकॉर्डिंग, अगर ये लेवल टूटा तो उस लेवल पे मतलब नीचे की तरफ 22,300 से लेके बाईस हज़ार साढ़े तीन सौ एक अच्छा सपोर्ट बन सकता है। इन केस अगर ऊपर की तरफ निफ्टी मूव किया यानी बाउंस बैक हमें देखने को मिला तो लगभग बाईस हज़ार साढ़े सात सौ लेके बाईस हज़ार आठ सौ तक जा सकता है। अगर इस लेवल को भी ब्रेक सक्सेसफुली कर लिया तो निफ्टी दोस्तों बहुत जल्दी तेईस हज़ार की मार्क भी टच कर सकता है। तो बेसिकली इनके द्वारा यही मेंशन किया, साथ में ये भी मेंशन किया कि अगर मार्केट वॉलेटाइल रहा तो नीचे की तरफ बाईस हज़ार तीन सौ, ऊपर की तरफ बाईस हज़ार आठ सौ, इसी लेवल के आसपास निफ्टी चल सकता है। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कि कल सेकेंड मई के दिन बाजार किस तरह मूव करेगा? और एक बात ध्यान में रखिए कि कल जो है निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी भी है, और एक्सपायरी मतलब मार्केट थोड़ा वॉलेटाइल, थोड़ा करेक्शन भी होता है, कभी-कभी तेज़ी भी होता है, ऐसे कोई बड़ी बात नहीं है कि करेक्शन होना है, तेज़ी भी होता है, ठीक है। तो सेम टॉपिक को ही कवर किया दूसरे एक और एनालिस्ट ने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा मनी कंट्रोल के वेबसाइट पे। Technical view, Nifty likely to remain sideway before getting back to record high. तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया कि निफ्टी जो है जब तक ना अपना हाई को ब्रेक करे, मतलब रिकॉर्ड हाई पे पहुंच जाए, तब तक मार्केट जो है थोड़ा साइडवेज मूवमेंट देखने को मिल सकता है। ओके, तो दोस्तों आज की डेट पे आ, इंडिया की एक बहुत इंपॉर्टेंट इकोनॉमिकल डेटा आउट हुआ जो है, जो है जीएसटी की कलेक्शन। तो इस बार जो है दोस्तों सारे रिकॉर्ड ब्रेक कर लिया इंडिया जो है रिकॉर्ड हाई। दोस्तों यहाँ पे अप्रैल के महीने की ये डेटा है 2.10 लाख करोड़ दोस्तों टोटल जीएसटी कलेक्ट हुआ, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे साढ़े बारह परसेंट के आसपास 12.4 परसेंट के दोस्तों ग्रोथ देखने को मिला, जो कि अपने आप पे बेहतरीन नंबर हुआ। अब सामने देखिए चुनाव है और सरकार के पास पैसा ही पैसा, जी हाँ। ओके, तो आज की डेट पे दोस्तों आपके आईएमएफ की तरफ से जो पहले इंडिया की ग्रोथ प्रोजेक्शन था, मतलब फोरकास्ट किया था, उसको रेज कर लिया। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो आईएमएफ रेस, पहले जो एक्चुअली फोरकास्ट किया था उसको बढ़ा लिया, ठीक है। फाइनेंशियल ईयर 24 मतलब ऑलरेडी जो बीत चुका है लास्ट फाइनेंशियल ईयर की बात इन्होंने किया है, ठीक है। तो इसमें जो फोरकास्ट में इनकी डेटा के अकॉर्डिंग कि इस बार जो है मतलब फाइनेंशियल ईयर 24 पे 7.8 परसेंट के आसपास होने का चांस है, जो कि भारत सरकार की जो प्रोजेक्शन है या एस्टिमेट है उसके भी ऊपर, मतलब उससे भी ज़्यादा एस्टिमेट रखा है आपकी आईएमएफ द्वारा। Very good.
तो दोस्तों अभी जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसे थोड़ा ध्यान से सुनना, क्योंकि जैसे कि आपको मालूम है कि आज FOMC मीटिंग का आउटकम निकलेगा। लास्ट दो दिन से चल रहा है FOMC मीटिंग, तीस तारीख मतलब येस्टरडे से शुरू हुआ और आज रात को दोस्तों इसका आउटकम निकलेगा, ठीक है। अब मैं आपको एक और न्यूज़ दिखाना चाहता हूँ कि ध्यान से देखिए कि आज रात मतलब US मार्केट के अकॉर्डिंग आज US मार्केट में जब दोपहर दो बजेगा तब इसका आउटकम निकलेगा। उसके बाद जो जेरोम पॉवेल मतलब जो चेयरमैन है उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस वो ढाई बजे से शुरू होगा। अगर हम इसको इंडियन स्टैंडर्ड टाइम यानी आईएसटी में कन्वर्ट करें तो हमारे यहाँ पे दोस्तों साढ़े ग्यारह बजे पे आउट होगा। ध्यान से सुनना, ये जो आउटकम है वो साढ़े ग्यारह बजे पे आउट होगा और बारह बजे से एक बजे तक, मैं आपको एक बार लिख के देता हूँ, बारह बजे से एक बजे तक दोस्तों ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा। तो ऑब्वियसली आप लोग सो जाएंगे वहाँ पे, है, है ना, बारह एक बजे पे लोग ज़्यादातर जगता नहीं है, सो जाते हैं। तो मैं क्या करूँगा, ये जो देखिए FOMC मीटिंग के आउटकम तो हर किसी को मालूम है कि इस बार भी अनचेंज रखा जाएगा, बट उसके बाद एक्चुअली जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट टाइम क्या होगा या क्या सिग्नल है, सब कुछ आपको मालूम पड़ेगा। तो मैं आज रात में एकदम रिकॉर्ड करके कल सुबह ध्यान से देखिए छः पैंतालीस मतलब पौने सात के वीडियो में प्रीमियर में डाल दूंगा। आपको सिर्फ यही करना है, सुबह में नींद जागने से बाद सिर्फ ये वीडियो को देख लेना, पौने सात की वीडियो। और रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रख देना ताकि आपके पास प्रॉपर टाइम में नोटिफिकेशन पहुंच जाए। क्लियर हो चुका है। तो बेसिकली देखिए FOMC मीटिंग के आउटकम आज रात साढ़े ग्यारह बजे पे आउट होगा। अभी देखिए समय हुआ है वहाँ पे एक बज के चार मिनट और यहाँ पे मतलब यूएस की स्टैंडर्ड टाइम के अकॉर्डिंग दो बजे पे आउट होगा, मतलब एक घंटे बाद। तो I think कि साढ़े ग्यारह पे आउट होगा, फिर मैं बारह बजे पे रिकॉर्ड करूँगा साढ़े बजे, तो इस करते करते I think ज़्यादा लोग सो जाएंगे, जिस वजह से मैं I think मुझे लगा कि ये सही डिसीजन है कि मैं रात में रिकॉर्ड करूँगा, सुबह के लिए दे दूंगा, आप लोग बस सुबह एक बार उठ के देख लेना। अब देखिए बात यह है कि मार्केट जो है बहुत वॉलेटाइल है, जैसे कि आप देख सकते हो अभी एक बज के पाँच मिनट पे डॉ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज जो है करीब करीब zero point two one percent positive में तो आपको दिख रहा है। बट ये चीज़ भी आप देख लीजिए दूसरी ओर में नैस्डैक कंपोजिट मतलब एक ही देश की दो इंडेक्स दो अलग अलग दिशा की तरफ है, तो मतलब कितना ज़्यादा वहाँ पे वॉलेटाइल चल रहा है। आप देखिए जैसे कि वीडियो की थंबनेल पे मैं मेंशन किया ना कि यूएस मार्केट में सुपर डमा ड्रामा, तो बेसिकली इसके लिए आप देख सकते हैं एक तरफ जहाँ पे नैस्डैक में 0.41% की गिरावट, दूसरी ओर में डॉ जोन्स में तेज़ी, और तीसरी ओर में आप ये भी देख लीजिए बिटकॉइन के अंदर क्रैश। मैं आपको एक बार रिफ्रेश करके दिखाता हूँ। ये देखिए बिटकॉइन अभी 6% क्रैश कर लिया और इसके पीछे रीज़न भाई साहब यही है FOMC मीटिंग आउटकम, ठीक है। एक और <laughs> इंपॉर्टेंट इकोनॉमिकल डेटा आप देख लीजिए, मतलब जो यूएस की 10 साल की बॉन्ड डील है वहाँ पे हल्का फुल्का कमजोरी। और एक चीज़ आप देख लीजिए ब्रेंट क्रूड के अंदर 3% की क्रैश। दोस्तों मैं बोलूँगा कि कल सुबह सुबह ना ये सारे शेयर जो है मतलब बेसिकली जो कंपनी ओ टू सी के ऊपर काम करता है, ऑयल टू केमिकल सेक्टर, चाहे बीपीसीएल हो सकता है, एचपीसीएल हो सकता है, आपके रिलायंस इंडस्ट्री हो सकता है, ओएनजीसी हो सकता है, इसको वो नज़र रखिए। और, और एक सेक्टर है जिसको बहुत बेनिफिट मिलेगा, मालूम है कौन सा सेक्टर? जी हाँ, बहुत लोग गेस कर चुका है, पेंट सेक्टर। पेंट सेक्टर को बहुत फायदा मिलेगा यहाँ पे, because paint की प्राइस बीच में हमने देखा था बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया था, रॉ मटेरियल यहाँ पे बेसिकली क्रूड ऑयल प्राइस बढ़ने के कारण शेयर प्राइस भी काफ़ी ड्रॉप हुआ था एशियन पेंट्स की, आपकी बर्जर पेंट्स की, है ना। तो I think इसके बहुत बड़ा यहाँ पे बेनिफिट मिल सकता है। ओके, तो अभी हम बात करेंगे इंडियन मार्केट की कुछ लिस्टेड कंपनी जो कि US मार्केट में लिस्टेड है। विप्रो लिमिटेड एडीआर भी थोड़ा सा कमजोरी के साथ चल रहा है। बाकी देखिए Infosys लिमिटेड एडीआर की बात करें, कल एक्चुअली इसमें गिरावट हुआ था डेढ़ परसेंट के आसपास। Infosys के एडीआर वर्जन में zero point two seven percent की तेजी। बाकी एचडीएफसी बैंक की एडीआर वर्जन की बात करें, लगभग आधे परसेंट ज़्यादा तेज़ी, अच्छी बात है। और आईसीआईसीआई बैंक की एडीआर वर्जन में भी हल्का फुल्का पॉजिटिव में चल रहा है। अब देखिए आज भले ही इंडियन मार्केट क्लोज था, बट गिफ्ट निफ्टी तो क्लोज नहीं था। गिफ्ट निफ्टी तो प्रॉपर टाइम में ओपन हुआ, प्रॉपर टाइम में अभी ट्रेडिंग चल रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो, ये जो अपडेट आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ आज फर्स्ट मई की रात के दस बज के छब्बीस मिनट का एकदम लेटेस्ट करंट अपडेट है, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हो अभी गिफ्ट निफ्टी जो पोजीशन है बाईस हज़ार छः सौ पचपन पॉइंट पे। बट मैं बोलूँगा ये सब जो चीज़ आपको दिख रहा है ना अभी अभी के लिए मैं बोल रहा हूँ, डॉ जोन्स नैस्डैक में पॉजिटिव नेगेटिव, ये बस ऐसे ही एक्चुअल इंपैक्ट आपको दो बजे के बाद ही देखने को मिलेगा। मतलब यूएस मार्केट में जब दो बजेगा या दो से ढाई बजे के बाद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा तभी आपको देखने को मिलेगा। ओके ओके तो दोस्तों अभी हम बात करेंगे एफएसडीएस का डेटा। पर उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। देखिए एकदम ही फ्री ऑफ कॉस्ट है, फ्री में आपको मैं बढ़िया कंटेंट दे देता हूँ, इन्फॉर्मेटिव वीडियो दे देता हूँ, तो प्लीज़ दोस्तों चैनल के साथ जुड़े जरूर रहना। ओके, तो लास्ट एक्चुअली हमने देखा था कि कारोबार देखिए काफ़ी बढ़िया देखने को मिला था बड़े इन्वेस्टर्स द्वारा, डीएस द्वारा भी खरीदारी चौदह सौ उनतीस करोड़ और एफएस द्वारा भी खरीदारी देखने को मिला एक हज़ार इकहत्तर करोड़ की शेयर, बहुत अच्छी बात है। और बाकी देखिए इसराइल और हमास के बीच में वही पुराने चीज़ चल रहा है। आज की डेट में इसराइली जो टॉप इंडेक्स है <laughs> सॉरी टी ए थर्टी फाइव के अंदर एक परसेंट की करेक्शन भी देखने को मिला। ओके, तो जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ था वो तो कवर कर लिया। अब चलिए मैं आपको सीधा मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट के ऊपर लेके चलता हूँ। सामने मैं ओपन कर लिया निफ्टी फिफ्टी की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। अब जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूं उसे बहुत ही ध्यान से सुनना, क्योंकि आज रात में FOMC मीटिंग क्या आउटकम होगा, फिर फिर आपके प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा, उसके बाद यूएस मार्केट रिएक्ट करेगा, कल इंपैक्ट देखने को मिलेगा, ऊपर से निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी भी है। तो दोस्तों कल सबसे पहला जो चीज़ आपको देखना है, इस चैनल के ऊपर आप जाइए और पौने सात की जो वीडियो है, मतलब सिक्स फोर्टी फाइव ए एम पे जब वीडियो आएगा प्रीमियर मैं आज रात में ही दे दूंगा, ठीक है। तो वो वीडियो को एक बार चेक कर लेना, क्या कुछ वहाँ पे डिटेल में डिस्कशन हुआ FOMC मीटिंग की आउटकम में, प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे मेंशन किया पॉयल साहब ने, सब कुछ आपको मिल जाएगा। क्या रिएक्शन हुआ, गिफ्ट निफ्टी कहाँ पे क्लोजिंग दिया, उस वीडियो आपको मिल जाएगा। दूसरा जो चीज़ आपको फॉलो अप करना है वो है दोस्तों डॉ जोन्स और नैस्डैक की फ्यूचर। मैं आपको लिख के देता हूँ, डॉ जोन्स और नैस्डैक की क्या फ्यूचर, ठीक है। ये दो चीज़ को फॉलो करना है। सबसे पहला तो इस चैनल को जो वीडियो मैं सुबह के लिए प्रीमियम छोड़ूंगा पौने सात की वीडियो, वो जरूर चेकआउट करना। दूसरा डॉ जोन्स और नैस्डैक की फ्यूचर, ताकि सुबह सुबह मार्केट मतलब ग्लोबल मार्केट की सेंटीमेंट कहाँ पे है उसका भी एक अंदाज़ा आपको मिल जाए, ठीक है। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स मैं आपको बता के रखना चाहता हूँ, क्योंकि आज रात की बेस पे ही कल एक्चुअली मार्केट रिएक्ट करेगा, खास करके IT sector तो डेफिनेटली करेगा। नीचे की तरफ इमीडिएट दो सपोर्ट पॉइंट है, मैं आपको कुछ सपोर्ट पॉइंट यहाँ पे बता के रखना चाहता हूँ, ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस भी बता दूंगा। इमीडिएट अगर हम बात करें निफ्टी फिफ्टी के लिए बाईस हज़ार पाँच सौ अगर ये लेवल सडन ब्रेक हुआ, जिसका चांस काफ़ी मुझे कम लग रहा है, तो उस केस में बाईस हज़ार साढ़े तीन सौ तक भी जा सकता है। अब देखिए प्रिकॉशन लेने में कोई गलती गलत बात नहीं है, है ना। तो ये दो लेवल है, है आपका सपोर्ट लेवल। ऊपर की तरफ बात करें इमीडिएट जो रेजिस्टेंस लेवल है आर फॉर रेजिस्टेंस, ऊपर की तरफ सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट एंड क्रूशियल रेजिस्टेंस है बाईस हज़ार साढ़े छः सौ। ये लेवल अगर ब्रेक सक्सेसफुली हो गया तो उसके बाद देखिए निफ्टी फिफ्टी का जो ऑल टाइम हाई के आसपास यानी बाईस हज़ार साढ़े सात सौ। एट द सेम टाइम कल बैंक निफ्टी का रोल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, बिकॉज बैंक निफ्टी भी हमने लास्ट डे देखा था कि पचास हज़ार के काफ़ी नज़दीक पहुंच गया था और क्लोजिंग दिया था थोड़ा सा नीचे आके, बिकॉज लास्ट डे क्या था, बैंक निफ्टी की अर्ली एक्सपायरी था, बिकॉज आज बाजार कंप्लीटली क्लोज था, है कि नहीं। तो बैंक निफ्टी अगर कल कैसे भी करके, मेरे बात को ध्यान से सुनना, कल अगर बैंक निफ्टी कैसे भी करके फोर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर सस्टेन कर गया फर्स्ट हाफ में, तो उस केस में दोस्तों आई थिंक कि मार्केट ऊपर की तरफ रहने का चांस है। और बाकी जो भी होगा मैं आपको अपडेट दे दूंगा, ऑब्वियसली आज रात में रिकॉर्ड करके कल पौने सात की वीडियो में तो आपको दे ही दूंगा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स एंड सपोर्ट मैं आपको बता दिया, बाकी जो होगा मैं आपको अपडेट दे दूंगा टाइम टू टाइम। बाकी दोस्तों कोई भी डाउट्स है आपको प्लीज़ कमेंट के थ्रू बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।